एक छोटे से गाव में, जहां हर और हर्याली थी और लोग एक दूसरे से जुड़े हुए थे, वहां की एक प्यारी सी लड़की थी, जिसका नाम राधा था। राधा बहुत ही सुन्दर, हस्मुक और दयालू थी। उसकी सादगी और मासूम्यत से हर कोई प्रभावित था। उसकी बड़ी-बड़ी आँखों में एक अद्भुच चमक थी, जो किसी के भी दिल को छू जाती थी। उसी गाव में एक लड़का रहता था, जिसका नाम अर राधा और अरजुन की मुलाकात गाव के मेले में हुई। वह मेला गाव के लोगों के लिए बहुत खास था, जहां हर साल नई उमंग और उत्साह के साथ लोग हिस्सा लेते थे। मेले में राधा अपने दोस्तों के साथ जूला जूल रही थी, और अरजुन अपने छोट वह उसकी आँखों में अपने सपनों का संसार देख रही हो अरजुन की आँखों में भी कुछ अलग सी चमक थी वह पहली बार किसी लड़की से इतने करीब से मिला था और उसे महसूस हुआ कि राधा उसकी जिन्दगी में कोई खास जगह रखने वाली है इस पहली मुलाकात ने दोनों के दिलों में एक अजीब सी हलचल पैदा कर दी थी दोनों ने बिना कुछ कहे एक दूसरे की आँखों में वो सब कुछ पढ़ लिया था जो शायद शब्दों में कहना मुश्किल था मेले के बाद दोनों अपने अपने घर वापस तो चले गए लेकिन उनके दिल और दिमाग में एक दूसरे की तस्वीर बस चुकी थी राधा और अरजुन के मन में अब एक ही ख्वाहिश थी एक दूसरे से फिर मिलने की क्या उनकी ख्वाहिश पूरी होगी? क्या उनकी प्रेम कहानी गाव की हदों को पार कर पाएगी? यह जानने के लिए सुनते रहिए इस दिल छू लेने वाली प्रेम कहानी को मेले के बाद राधा और अरजुन दोनों एक दूसरे के ख्यालों में डूबे रहते थे उनके मन में एक अजीब सी बेचैनी थी, जैसे कुछ अधूरा सा हो गाव की गलियों में घूमते हुए भी दोनों की नजरे एक दूसरे को ढूंटती रहती थी एक दिन सुभा सुभा राधा गाव के कुएं पर पानी भरने गई उसे उम्मीद थी कि शायद वहां अर्जुन से मुलाकात हो जाए संयोग से अर्जुन भी अपने खेतों के लिए पानी भरने वहीं आया हुआ था दोनों की नजरे मिली और उनके चेहरों पर मुस्कान छा गई अर्जुन ने जिजखते हुए पूछा कैसी हो राधा राधा ने धीरे से मुस्कुराते हुए जवाब दिया अच्छी हूँ तुम कैसे हो अर्जुन ने सिर हिला कर कहा मैं भी ठीक हूँ उस दिन मेले में तुम्हें चोट तो नहीं लगी थी राधा ने शर्माते हुए कहा नहीं तुमने संभाल लिया था इसलिए बच गई धन्यवाद अर्जुन ने मुस्कुराते हुए कहा तुम्हारा धन्यवाद का कोई मतलब नहीं अगर मैं तुम्हें न संभालता तो मेरा दिल भी तूट जाता राधा की आँखों में चमक आ गई और उसने कहा तुम बहुत अच्छे हो अर्जुन धीरे धीरे राधा और अर्जुन की मुलाकातें बढ़ने लगी कभी खेतों में, कभी गाम के मंदिर में, कभी कुएं पर हर जगह दोनों एक दूसरे का साथ खोज लेते उनके दिलों में प्यार गहराने लगा और दोनों का रिष्टा मजबूत होने लगा एक दिन अर्जुन ने हिम्मद जुटा कर राधा से अपने दिल की बात कह दी उसने कहा राधा, मैं तुमसे कुछ कहना चाहता हूं जबसे मैंने तुम्हें देखा है मेरा दिल तुम्हारे बिना अधूरा सा लगता है मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूं क्या तुम मेरे साथ अपना जीवन बिताना चाहोगी राधा ने अर्जुन की आँखों में देखते हुए कहा अर्जुन मुझे भी तुम्हारे बिना जीवन की कलपना करना मुश्किल लगता है मैं भी तुमसे बहुत प्यार करती हूँ मैं तुम्हारे साथ अपना जीवन बिताना चाहती हूँ दोनों की आँखों में आंसू थे लेकिन ये आंसू खुशी के थे उनके प्यार ने उन्हें एक कर दिया था लेकिन समाज और परिवार की चुनाथियां अभी बाकी थी क्या उनका प्यार इन चुनाथियों को पार कर पाएगा क्या उनके परिवार और समाज उनके रिष्टे को स्वीकार करेंगे लेकिन राधा और अर्जुन का प्यार अब परवान चड़ चुका था लेकिन उनके सामने समाज और परिवार की दीवाने खड़ी थी दोनों के परिवार अलग-अलग जातियों से थे और उस समय समाज में यह बहुत बड़ी बाधा थी एक दिन अर्जुन ने अपने दिल की बात अपने माता पिता को बताने का निर्ने लिया उसने हिम्मद जुटा कर अपनी मा से कहा मा, मुझे तुमसे एक बात कहनी है मैं राधा से बहुत प्यार करता हूँ और उसके बिना रह नहीं सकता मैं उससे शादी करना चाहता हूँ अर्जुन की मा ने यह सुनकर चौकते हुए कहा अर्जुन, तुम्हें पता है कि राधा दूसरी जाती से है हमारे समाज में यह संभव नहीं है तुमारे पिता जी भी इसके खिलाफ होंगे अर्जुन ने दुखी होकर कहा यह नहीं हो सकता अर्जुन दूसरी जाती का है और समाज हमें कभी स्विकार नहीं करेगा राधा ने रोते हुए कहा पिता जी, अर्जुन से ज्यादा मुझे कोई नहीं समझ सकता मैं उससे बहुत प्यार करती हूँ कृपिया हमारे प्यार को समझे दोनों परिवारों में तनाव बढ़ता जा रहा था एक दिन राधा और अर्जुन ने गाव के मंदिर में मिलने का निर्णाई लिया उन्होंने वहां मिलकर एक दूसरे को दिलासा दिया और तय किया कि वे अपने प्यार के लिए संगर्ष करेंगे राधा ने अर्जुन का हाथ पकड़ते हुए कहा हम एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते अर्जुन हमें कुछ करना होगा अर्जुन ने उसे आश्वस्त करते हुए कहा हम मिलकर इस समाज की दीवार को तोड़ेंगे राधा हमें अपने प्यार पर विश्वास रखना होगा अर्जुन और राधा ने अपने परिवार और समाज के सामने एक जुट होकर खड़े होने का फैसला किया उन्होंने गाव के बुजुर्गों और प्रतिष्ठित लोगों से मदद मांगी कुछ लोगों ने उनकी बात समझी और उनका समर्थन करने का वादा किया धीरे-धीरे उनके प्यार की कहानी गाव में पहल गई और लोग उनकी हिम्मत की तारीफ करने लगे राधा और अर्जुन के संघर्ष ने गाव में हलचल मचा दी थी कुछ लोग उनके हिम्मत की सराहना कर रहे थे तो कुछ लोग उनके खिलाफ खड़े थे लेकिन दोनों ने हार मानने का नाम नहीं लिया एक दिन गाव के मुखिया ने दोनों परिवारों को बुला कर पंचायत बुलाई मुखिया एक समझदार और खुले विचारों वाले व्यक्ति थे उन्होंने पंचायत में सभी को संबोधित करते हुए कहा हमारा समाज प्रेम और एक्ता की नीव पर टिका है अगर हमारे युवा अपने जीवन साथी को चुनने के लिए स्वतंत्र नहीं है तो यह हमारी सामूहिक विफलता है राधा और अरजुन ने अपने प्यार के लिए जो हिम्मत दिखाई है वह हमें एक सीख देती है कि प्रेम जाती और धर्म से उपर है हमें उनके फैसले का सम्मान करना चाहिए मुखिया की बातों का गहरा असर हुआ धीरे धीरे लोगों के विचार बदलने लगे अरजुन के माता पिता और राधा के माता पिता ने भी अपने बच्चों की खुशी के लिए अपने पूर्वा ग्रहों को त्यागने का फैसला किया अरजुन के पिता ने कहा अगर अरजुन और राधा एक दूसरे से इतना प्यार करते हैं और उनके बिना नहीं रह सकते तो हमें उनके प्यार का सम्मान करना चाहिए हमें अपनी पुरानी सोच बदलनी होगी राधा के पिता ने भी सहमती जताई हाँ हमें अपने बच्चों की खुशी के लिए अपने मन के दर्वाजे खोलने होंगे अगर अरजुन राधा के लिए सही है तो हमें उनका साथ देना चाहिए इस तरह दोनों परिवारों ने राधा और अरजुन की शादी के लिए अपनी स्वीकृती दे दी गाम वालों ने भी इस जोडी का दिल से स्वागत किया राधा और अर्जुन की शादी पूरे गाम में धूमधाम से मनाई गई इस शादी ने न केवल उनके प्यार की जीत का जश्न मनाया बलकि समाज में एक नई सोच और बदलाव का भी संदेश दिया शादी के बाद राधा और अर्जुन ने मिलकर अपने गाम में शिक्षा और सामुदाइक विकास के लिए काम करना शुरू किया उनका प्रेम और समर्पर्ण पूरे गाम के लिए प्रेरणा बन गया उनकी कहानी ने यह साबित कर दिया कि सच्चा प्यार हर बाधा को पार कर सकता है और समाज को एक नई दिशा दे सकता है राधा और अर्जुन की यह दिल छू लेने वाली प्रेम कहानी हमेशा के लिए लोगों के दिलों में बसी रही एक मिसाल के रूप में झाल झाल